नमस्कार दोस्तों, India's growing military power YouTube channel में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आज हम दो प्रमुख डिफेंस अपडेट्स पर बात करेंगे जो भारतीय वायुसेना और हमारी हवाई ताकत से सीधे तौर पर जुड़ी हुई है। पहला अपडेट भारतीय वायुसेना के एम आर एफ ए यानी multi role fighter aircraft acquisition को लेकर है, जहां पर भारतीय वायुसेना प्रमुख की तरफ से एक महत्वपूर्ण बयान सामने आया है। भारतीय वायुसेना प्रमुख ने स्वदेशी AMCA fifth generation stealth fighter project के रियलिटी को समझते हुए M R F A acquisition पर जोर देने की बात कही है, जो कि एक महत्वपूर्ण बात है। वायुसेना प्रमुख ने भारतीय वायुसेना के घटते फाइटर स्क्वाड्रन्स क्षमता को लेकर चिंता व्यक्त करते हुए कहा कि हमें जल्द से जल्द भारी मात्रा में एक state of the art fighter aircraft को अपने बेड़े में शामिल करने आवश्यकता है, जो न सिर्फ हमारी घटती फाइटर स्क्वाड्रन्स क्षमताओं को रोकेगा, बल्कि मिग उनतीस, मिराज दो हज़ार और जैगुआर जैसे फाइटर एयरक्राफ्ट को बड़ी आसानी से रिप्लेस भी कर सकेगा। ये बात हम सभी जानते हैं कि मिग इक्कीस को रिप्लेस करने के लिए हम L C A Tejas mark one का निर्माण कर रहे हैं, लेकिन सिर्फ तेजस से काम नहीं चलेगा। हमें एक ऐसे फाइटर एयरक्राफ्ट की जरूरत है जो स्वदेशी AMCA fifth generation stealth fighter के आने तक तेजस और सुखोई जैसे विमानों के साथ कंधे से कंधा मिला के दुश्मनों के खिलाफ किसी भी ऑपरेशंस को बखूबी से अंजाम देने में माहिर होगा। अब अगर M R F A acquisition की बात की जाए तो इसमें शामिल सिंगल इंजन वाले फाइटर विमानों को वायुसेना ने पहले ही रिजेक्ट कर दिया है, जिसमें स्वीडिश ग्रिपेन और अमरीकी एफ इक्कीस पड़ता है। वहीं दूसरी ओर रूसी फाइटर एयरक्राफ्ट जिनको इस एक्विजिशन के तहत ऑफर किए गए थे, जैसे Sukhoi S U thirty five या फिर मिग थर्टी फाइव, इनको भी वायुसेना ने पहले ही रिजेक्ट कर दिया है। अब बचे रहे सिर्फ Eurofighter Typhoon, Boeing F fifteen X और डसॉल्ट राफेल। अब बहुत पूर्व वायुसेना अधिकारी और रक्षा विशेषज्ञों ने राफेल को अपना पहला पसंद माना है और वायुसेना की ज्यादातर अधिकारी भी यही चाहते हैं कि राफेल को विजेता घोषित किया जाए। इसके पीछे सिर्फ फ्रांस के साथ भारत के बढ़ते संबंध और दोस्ती ही एकमात्र कारण नहीं है, बल्कि राफेल की भारतीय वायुसेना में ऑलरेडी मौजूद रहना और इसके लिए तैयार किए गए इंफ्रास्ट्रक्चर सबसे महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रहे हैं। राफेल के मेंटेनेंस और इसके इंजन के मेंटेनेंस के लिए फ्रांसीसी कंपनी सफ्रान ने भारत में ही एक engine M R O facility open किए है हाल ही में, जिसकी मदद से भारतीय वायुसेना के राफेल विमानों के इंजन्स को मेंटेन और रिपेयर किया जाएगा। वहीं हाल ही में केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री श्री नितिन गडकरी सर ने नासिक में एक कार्यक्रम में कहा है कि वो नासिक को एक एयरोस्पेस हब के तौर पर विकसित करना चाहते हैं और उन्होंने ये इच्छा व्यक्त की कि फ्रांसीसी कंपनी डसॉल्ट एविएशन नासिक में राफेल फाइटर जेट का निर्माण करे। ये एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट था और इसी स्टेटमेंट के बाद चर्चाएं जोरों से शुरू हो गई थी कि तो क्या वाकई में Rafale M R F A acquisition की विजेता बन चुका है।
यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि नासिक पहले से ही एक छोटा सा एयरोस्पेस हब बना हुआ है, क्योंकि यहाँ पे ही हमने रूसी मिग इक्कीस और Sukhoi S U thirty M K I जैसे घातक लड़ाकू विमानों को मैन्युफैक्चर किए हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स के नासिक फैक्ट्री में, जहाँ पर अब L C E Tejas mark one के निर्माण की प्रस्तुति चल रही है। अब यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि M R F A acquisition पर रक्षा मंत्रालय और वायुसेना कितनी तेजी से चीज़ों को आगे बढ़ा पाती है, क्योंकि यहाँ पर समय हमारे हाथ से निकलता जा रहा है और हम M R F A acquisition के लंबे प्रोसेस में फंस नहीं सकते, क्योंकि अगर आज M R F A को लेकर आर एफ पी यानी रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल जारी होती है तो इसके इवेल्युएशन, टेंडरिंग और फाइनल डील पर सहमति और हस्ताक्षर होने में कम से कम डेढ़ से दो साल का वक्त बीत सकता है, जिसके बाद इन विमानों की डिलीवरी तीन साल बाद शुरू होंगे, जो कि काफ़ी लंबी प्रोसेस हो जाएगी। इसी चीज़ को ध्यान में रखकर ही वायुसेना प्रमुख ने I D R W नामक प्रमुख डिफेंस वेबसाइट को एक इंटरव्यू में कहा है कि उन्होंने चीज़ों को तेज़ बनाने के लिए और समय को ध्यान में रखते हुए सरकार और रक्षा मंत्रालय के सामने गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील के भी प्रस्ताव और सुझाव दी है। हालांकि वायुसेना ने दो हज़ार बीस में भी ऐसी प्रस्ताव दिए थे, लेकिन तब सरकार ने टेंडर प्रोसेस पर जोर दिया था, लेकिन अब स्थिति बहुत ही अलग है। एक तरफ जहां पर नौसेना ने रफाल मरीन को अपने एयरक्राफ्ट करियर के लिए चुना है, तो दूसरी तरफ वायुसेना की तरफ से भी रफाल को इशारों इशारों में अपना पहला पसंद बताया जा रहा है। और यहीं पर डसॉल्ट एविएशन की तरफ से ये कहा जाना कि अगर ऑर्डर साठ से सत्तर विमान या उससे भी अधिक की होती है तो वे भारत में बड़े पैमाने पर रफाल विमान के प्रोडक्शन को लेकर राजी है, जिसके तहत सिर्फ भारतीय वायुसेना की ही नहीं बल्कि दुनिया के किसी भी देश से अगर रफाल के ऑर्डर मिलते हैं फ्रांस को, तो उनका भी निर्माण यहाँ पर भारत में किया जाएगा, जो कि भारत को एक ग्लोबल एयरोस्पेस हब और एयरोस्पेस सप्लाई चेन का हिस्सा बना देगा। और इन्हीं सब कारणों के चलते डसॉल्ट राफेल इस वक्त M R F A deal को जीतने के बेहद ही करीब है। अब आते हैं हमारे दूसरे बड़े डिफेंस अपडेट की तरफ। ये अपडेट का सीधा तो कोई ताल्लुक भारतीय वायुसेना या भारतीय रक्षा क्षेत्र से नहीं है, लेकिन ये भी परोक्ष तौर पर हमारी हवाई ताकत से कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है। दरअसल हाल ही में एक खबर सुर्खियों में आया है कि रूस ने अपने fifth generation stealth fighter Sukhoi S U fifty seven में रूसी इतिहास में बनाई गई अब तक का सबसे ताकतवर जेट इंजन को इंटीग्रेट कर लिया है, जिसका नाम A L fifty one F one रखा गया, जिसका प्रोजेक्ट नाम था इज़देलिये थर्टी। अब आप कह सकते हैं कि ये कैसे एक बड़ी डिफेंस अपडेट हुई, और वो भी हमारे लिहाज से है। कारण है इसे बड़े डिफेंस अपडेट के तौर पर प्रस्तुत करने का, क्योंकि यही वो इंजन है जिसकी कमी एक कारण थी जिसकी वजह से भारत ने इसी Sukhoi S U fifty seven development project से खुद को किनारा कर लिया था। अगर रूसी सूत्रों की माने तो ये इंजन एक सौ पचहत्तर किलोन्यूटन से ज्यादा आफ्टरबर्नर थ्रस्ट जनरेट करने में सक्षम होने वाला है, जो इसे अमरीकी Pratt and Whitney F one thirty five P W hundred engine के समकक्ष ला के खड़ा करता है, जिसकी आफ्टरबर्नर के थ्रस्ट एक सौ इक्यानवे किलोन्यूटन है।
और यही इंजन अब रूसी Sukhoi S U fifty seven विमान को सही मायने में सुपरक्रूज एबिलिटी प्रदान करने में सक्षम बनाएगी। और सिर्फ यही नहीं, ये इंजन अब तक के रूसी इतिहास के सबसे फ्यूल एफिशिएंट और कम मेंटेनेंस की आवश्यकता वाला इंजन है। इसके साथ ही इस इंजन के ओवरऑल लाइफ साइकिल और थ्रस्ट टू वेट रेशियो को भी बहुत बड़े पैमाने पर इम्प्रूव किया गया है। इस इंजन के ब्लेड्स को भी ऐसे डिजाइन किया गया है कि Sukhoi S U fifty seven में लगाने के बाद इसे सामने से इंफ्रारेड टारगेटिंग से डिटेक्ट किया न जा सके, जो इसके स्टेल्थीनेस को और ज्यादा इंक्रीज करेगी। अब इन्हीं सब कारणों के चलते Sukhoi S U fifty seven दिन पर दिन एक improved fifth generation stealth fighter के तौर पर उभर रहा है और रूस एक के बाद एक इसके कमियों को दूर करता जा रहा है। तो भारत ने जो कहे कर रूस के Sukhoi S U fifty seven के ऊपर बनने वाले F G F A project से किनारा कर लिया था कि अगर ये विमान भविष्य में अपने खामियों को दूर कर पाती है और एक इम्प्रूव्ड और मच्योर्ड फाइटर के तौर पर उभरता है, तो भारत इसे डायरेक्टली रूस से खरीदने के बारे में ज़रूर विचार कर सकती है। अब ऐसा ही कुछ आसार दिख रहे हैं। भले ही भारतीय वायुसेना अपने सिद्धांत कोई भी विदेशी फिफ्थ जनरेशन स्टेल्थ फाइटर न खरीदने की जिद पर अभी अडिग रहे, लेकिन स्वदेशी AMCA fifth generation stealth fighter project में देरी और पड़ोस में पाकिस्तान के हाथों चीनी फिफ्थ जनरेशन स्टेल्थ फाइटर का पड़ना और दूसरी ओर खुद चीन के जखीरे में बढ़ते हुए फिफ्थ जनरेशन स्टेल्थ फाइटर्स की संख्या भारतीय वायुसेना को अपने सिद्धांत को बदलने पे मजबूर कर सकती है। और रूस ऐसी ही स्थिति को लगातार बनाता जा रहा है। अब भारत अगर Sukhoi S U fifty seven को ना भी ले, ट्विन इंजन स्टील्थ फाइटर होने के कारण जिस कैटेगरी में हम स्वदेशी अमका को डेवलप कर रहे हैं, तो रूस उसके लिए भी इंतजाम करके बैठा है। उसके लिए उन्होंने single engine Sukhoi S U seventy five Checkmate को बनाया है और इसमें भी यही same A L fifty one F one engine का इस्तेमाल किया जाएगा, जो इसे अमरीकी एफ थर्टी फाइव के समकक्ष लाकर खड़ा कर देगा। इसके अलावा इस विमान में डिजाइन चेंजेस भी किए गए हैं और बहुत जल्द रूस इसके सीरीज प्रोटोटाइप को भी सामने लाएगा। अब भारतीय वायुसेना के लिए निर्णय लेना थोड़ा मुश्किल बनता जा रहा है, क्योंकि एक तरफ घटते फाइटर स्क्वाड्रन्स संख्या, दूसरी तरफ स्वदेशी विमानों के डेवलपमेंट को सपोर्ट, तीसरी ओर दुश्मन पड़ोसियों के हाथों आपसे पहले एक फिफ्थ जनरेशन स्टेल्थ फाइटर का आ जाना, ये सब चीजें वायुसेना के लिए स्थिति बेहद ही जटिल बनाता जा रहा है। अब यहाँ पर भारतीय वायुसेना के सामने दो रास्ते हैं। पहला, आप एक सौ चौदह राफेल विमान खरीदे मेक इन इंडिया के तहत और अपने स्वदेशी AMCA fifth generation stealth fighter project के साथ डटे रहिए। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप एक सौ चौदह के जगह कुछ कम राफेल खरीदे मेक इन इंडिया के ही तहत और बचे हुए पैसों से आप लिमिटेड नंबर्स में रूस से Sukhoi S U fifty seven भी खरीदे और अपने स्वदेशी AMCA fifth generation stealth fighter project के साथ भी डटे रहिए जैसे आप अभी डटे हैं। अब हमारे ख्याल से परिस्थिति और हमारे स्वदेशी विमानों के समय सीमा को देखते हुए वायुसेना को अब कड़े निर्णय बहुत जल्द ही लेने पड़ेंगे। हम ऐसे ही हाथ पे हाथ डाले बैठे नहीं रह सकते।
M R F A हमारी ज़रूरत है, इसमें कोई संदेह नहीं है। इसके साथ ही हमें जल्द ही एक फिफ्थ जनरेशन स्टेल्थ फाइटर की भी आवश्यकता है। फिफ्थ जनरेशन स्टेल्थ फाइटर के तौर पर स्वदेशी अमका ही हमारी बैकबोन होगी, लेकिन अमका अभी बहुत दूर है असलियत बनने में, और इस वजह से हम ज़्यादा देर तक इंतज़ार भी नहीं कर सकते हैं। अब देखने वाली बात ये होगी कि M R F A के तहत कब और कितने संख्या में राफेल विमानों को खरीदा जाता है, और अगर इसकी संख्या घटती है तो इसका सीधा मतलब होगा कि वायुसेना कुछ और भी सोच रही है। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद है कि आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। देखते रहिए India's Growing Military Power. जय हिंद।